हेलो स्टूडेंट्स, आज का हमारा टॉपिक है what is computer security. Computer security क्या होती है, इसके बारे में आज हम बात करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं computer security क्या है। Computer security is used to protect computer system and data. Computer system की सिक्योरिटी से मुराद कंप्यूटर के अंदर मौजूद डाटा और कंप्यूटर के हार्डवेयर को सिक्योर करना है। It protects computer system from damage as well as unauthorized access. इससे मुराद ना सिर्फ कंप्यूटर हार्डवेयर को डैमेज होने से बचाना है, बल्कि कंप्यूटर को कोई अनऑथराइज शख्स एक्सेस ना कर ले, इस चीज़ से बचाना भी computer security कहलाता है। Different methods are used to ensure the computer security. हम कंप्यूटर की सिक्योरिटी को मेंटेन करने के लिए बहुत सारे मेथड्स इस्तेमाल करते हैं। तो देखते हैं जी कौन कौन सी टेक्निक्स हैं जिसके तहत हम कंप्यूटर की सिक्योरिटी मेंटेन कर सकते हैं। सबसे पहली टेक्निक है व्हाट यू हैव, आपके पास क्या है। The user may have a key, badge, token और plastic card to get physical access to the server room. कि हो सकता है कि आपने यूज़र को कोई की दी हो या कोई बैज दिया हो या कोई उसके पास टोकन हो जिसकी मदद से वो उस रूम के अंदर एंटर होगा जिस रूम के अंदर आपका सर्वर पड़ा है, आपका कंप्यूटर पड़ा है। यानी अगर तो उसके पास वो चीज़, वो की या वो बैज होगा देन वो इंटर हो सकता है, अदरवाइज़ वो इंटर नहीं हो सकता, जिससे आपकी कंप्यूटर की जो सिक्योरिटी है वो मेंटेन रहेगी। सेकंड चीज़ आपके पास है व्हाट यू नो, कि वो शख्स जो कंप्यूटर को इस्तेमाल करने जा रहा है वो क्या जानता है। The user may have to enter user ID and password. जी हाँ, कि हम पासवर्ड लगा सकते हैं। जो शख्स यूज़र आईडी या पासवर्ड को जानता होगा, जिसको पासवर्ड पता होगा, सिर्फ वही शख्स कंप्यूटर को इस्तेमाल कर सकेगा, उसके अलावा कोई भी शख्स कंप्यूटर को इस्तेमाल नहीं कर सकेगा। इस तरह से भी हम कंप्यूटर की सिक्योरिटी को मेंटेन कर सकते हैं। थर्ड चीज़ हमारे पास है व्हाट यू डू. आप क्या ऐसा कर सकते हैं कि आपको कंप्यूटर अलाउड कर दिया जाए। The user may enter signatures on the document to confirm the authorization. कि हम यूज़र से सिग्नेचर लें और अगर तो वो सही सिग्नेचर एंटर करता है, इट मीन्स वो ऑथराइज यूज़र है और हम उसको कंप्यूटर को इस्तेमाल करने की इजाज़त दे दें, अदरवाइज़ हम उसको कंप्यूटर को इस्तेमाल करने की इजाज़त ना दें। इस तरह से भी हम कंप्यूटर की सिक्योरिटी को मेंटेन कर सकते हैं। लास्ट टेक्निक मेरे पास है व्हाट यू आर, कि आप कौन हो। The user may be check through biometrics, कि हम किसी शख्स को बायोमेट्रिक के थ्रू भी आइडेंटिफाई कर सकते हैं, कि हम उसके ऊपर कोई इस तरह का चेक लगा दें कि कोई भी शख्स का या तो फिंगरप्रिंट मैच किया जाए या वॉइस को चेक किया जाए या आई रेटिना मैच किया जाए। अगर तो वो मैच हो जाता है तो हम उसको कंप्यूटर को यूज़ करने की इजाज़त दे दें, अदरवाइज़ हम उसको कंप्यूटर को इस्तेमाल करने की इजाज़त ना दें। तो ये चार वो टेक्निक्स हैं जिनकी मदद से हम अपने कंप्यूटर की सिक्योरिटी को मेंटेन कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। Thank you very much.